नमस्ते चात्रूं, आज च्वाल दिलीने हमें पस्ट लसन चलाना है पस्टपॉर्ट, पस्टपॉर्ट होता है तुलसी तरण, तुलसी तरण के आतर होते हैं कभी का नाम तुलसी दास, तुलसी दास करन बारे में हम आज कुछ कहते हैं कभी बैच्चे, कभी का नाम होता है फिलसीदस उनका जन्म है सन 1554 उनके माता पिता आत्माराव अउस्ति जब इन्हों नी जन्मे लिया था आशुप नक्षट्र में आशुप अशुप आशुप का मतलग यहने के गान्र इनके माता पिता ने इनको त्यार दिया था चुटपन में ही इन्होंने अनाद वो रहने वाले बाबा नरहरी दास इन्होंने इनका पालन तोशन किया था और इनका सब कुछ पढ़ाई शिकाये थे सब कुछ पढ़तर वो प्रवियंग बन गए इसलिए इन्होंने अपने गुरु से बागा नरहरिदस को ले दिया था और इनका पाशा होता है आवधी इन्होंने स्ट्री नम के अनन्य बक्ते होते हैं पिले इन्होंने अनकी पत्नी का नाम होता है रत्नावली रत्नावनी हिरु कि एक बोर्द मत बिश कर दे कर दया को देद गज्ग 60mesi कीठी लेकि लिगे इन्होंने हमेशा उनकी पत्री के फीचे भी रहते हैं उनके माई क में ध grad जाने करिये नहीं चोड़ दी एक दा साही उन्होंने गये थें अपने माइ के घर तब उनके फीचा क्यों चलें इससे वो नाराज हो गए ही उनकी पत्री पत्रिय और कहने लें ही इतना मेरा फृषट यूथा आना चोड़ दीजिए ही इतना में पर आप में इतना इतness पए ये नशमन शरीड को छोड़ते वह पाकिशरी खापनाना सीख लो बगवान के भार में अप उसका पीचा पिचा है करो ये बद्ध वंन्को इतना ही इतना ही चेतना दे दिया और फुम्ने स susкого बगवाने भूरना शुरू करदिया और इन्ता बहुत बहुत बख्त थें कि बहुत प्रीये भगवान होते थे हमेशा उनोंने स्वियरानवः बहुत प्रिये से प्रणानश करते थे और इसी के कारवध की उन्होंने उनका मुक्या रच्ना होता है रामचरिटा मानस रामचरिता मानस कमत रख रामायन में पहले तो संस्कृत में वालमीकी में लिखाता और तमिर में कमबर में लिखाता और हिंदी में तुरसिदास में लिखाता बहुत फारमस राइटिंग सोता है इंका इसके आलव इन्होने कई रच्नायें कीथी तैटावधी, दोहवधी, गेतावधी, कृष्णगेतावधी, रामायन, विनेपतिता, बरवे रामायन, वायराज्यन, संभिक्नी, पारवधी मंगल, रामसत्सः, हानुमन, नाटर, जानखी मंगल बहुत सारे रचनाइए कीते इन्हों ने, अब इससे इन्होंने बहुत मश्रूर हो गए थे, बहुत फैनस हो गए थे, इन्टामर्दी उगवाता सन्सिस्टिंग ये विमे, अब इन्होंने विनय पत्रिका में पहले पहले जो कुछ भी करते ही, तो हमें मंदल से शुरू करत है है इसा ही इन्होंने अपने बेनय पत्रिका में शुरू किया था बहुत से लेकर नहोंने भिए दितना शुरू किया था बोई मंगल से शुचते हैं। इसलिए, इसलिए इन्होने भी मंगल से शुरू करें, विनायक को लेकर तो पाठ का नाम होता है तुलसिताई, तो इनक अब पेच्चे बारे में बोल दी थी, आप तुलसिताई के बारे में देखिंगे, ये मिने पत्रिका से लिया गया है गानीये गनपत्ती जटवंतन, संकर्सुवन बवाणी नंदन, सिद्धी सदन गजवदन विनायक, कृपां सुंदु सुंदर सब लायक मोतत प्रिय मुद्र मंगल दाता, विद्यावारिदी बुद्धी विदाता, मांगत तुलसितास करजोरे वसे ही, रांस ये मानस मोरे ये पहले पहले किसे शुरु किया था, इसा तरह बोली थी किने विनायक से, विनायक गनपती से, गनपती से ही शुरु किया थे और गनपदी नाम लेकर इन्होंने अपना मिरे पत्री का शुरू किया था गाहिए गनपदी जग का बंदन गनपदी के लेकर शुरू करते हैं संकर सुवन बवानी नंदन संकर का मतलब होता है शिव वे शिव के पुत्रे होते हैं और शिव का वाइड उनका बबाणी नंदन उनका पार्वधी का पुत्र भी होते हैं संकर सुबन शिव का पुत्रे और बबाणी नंदन पार्वधी पुत्रे सिद्धी सदन गजवदन विनायक सब सिद्धियां भी हमें प्राफ्ट करते हैं सब सिद्धियां भी हमें प्राफ्ट कर देते हैं गजवदन गजवदन मतलब गच का मुक्वाला गनवदी का फेस ऐसा होता है गजवदन जैसा होता है करते हैं इस सब माफ करने वाला हैं वह एकसा आगर्स एकसा होते हैं इतना बड़ा कृपा को भी माफ कर देते हैं मॉदत प्रिय मुद्ल मंगल दाता इनका परीय होता है मॉदत हमेशा मॉदत खाते रहते हैं मुद मंगल दाता मतरब शुरुवत तो शुरुवत करना मंगल से शुरु करते हैं इसलिए इनको शुरुवत से सब लोग भी इनका दरबदिवेगी रद्का शुरु करते हैं ये मंगल से होता है ये इसलिए मंगल दाता कहा जाते हैं विद्यां बावान दी बुद्धी विद्धाता, विद्यां शिक्षा, शिक्षा का इन्होंनी शुरुवात होते हैं, इनसे ही शिक्षा हमें प्राप्त होती है, ये शिक्षा बावती है, हमें बुद्धी भी इसे ही इनसे ही मिलती है, मांगर तुलसी दास कर जो रे, इतने फीचर्स होने वाले गड़पती से तुलसितास आईसां प्रात्रा करते हैं कि यह गड़पती मेरे दिल में हमेशा के लिए राम सिता बास करे इसलिए गनपती से इन्होंने ये प्रात्रा करते हैं की हमेशा के लिए मेरे गिल में राम सिता वास करें गानीय नपती जगवंगन संकर सुवं बवानी नंदान सिध्धी सदन गजवदन विनाय कृपा सुन्दू सुन्दर सब लायक मोदत प्रिय बुद्मंदन दाता विद्या वारिगी खुद्धी निदाता मांदत बुलसिता स्करजोरे बसंही रामसिय मानस मोरे अपने प्रिये राम सीता हमेशा उनके दिन में बास करने के लिए इन्होंने गनपती से ऐसा रात्रा करते हैं अब हम पहले पंगती में यह हो गया है और दूसरी पंगती में देखते हैं राम सीता के बार में जांके प्रिया ना राम बैले ही राम करते हैं और बैले ही उनकी पत्नी सीता को करते हैं जांके प्रिया जिस कोई ही लोग राम से प्रिया नहीं होते हैं राम को नहीं प्रणाम करते हैं तो उनको छोड़ देना, ऐसा कर देते हैं, वो कोई भी होता है, कोई बाथ होते हैं, माँ होते हैं, भाई होते हैं, कौन होने पर भी छोड़ देने को कहते हैं तो आभी तती कोटी बारी शंभ नोक ही चुदी ए फटनीग कितनी ही अपना फ्रेंड होने बर भी इतने इतने? प्रणाम नहीं करते हैं। जूर देना है, जो रामसिता को प्रणाम नहीं करते हैं, उनको छोड़ देना है। तजियो पिता प्रहलाद इसलिए ही प्रहलाद भी अपने पिता को छोड़ दिये थे प्रहलाद के पिता करना क्या था हिरनयकर्षिप क्या किये थे वह कोई गौड को नहीं प्राम करना प्रत्रन से मुझे की गड़ समझना आई सही वहां की लोग को वह कहते थे लेकिन उनका बेगां पुत्र होता है व्रहलाद तो उनका अपूस किया था अब उनको ने विश्न को भगवान समस्तर था हमेशा उनको प्रनाम करता था गुसे म पूचे थे क्या हमेशा आपके कभी कभी राम राम करता विश्न विश्न करता कहां वो दिखा वो इससे कहने पर वो क्या किये मेरा यहीं पर रहता सब स्कान करता है बर्पुर होता है तुरत वह फिल्ड़ को ऐसा ही बारत बोल कर निकल कर आते हैं नरसिमा अवतार लेंगे और उनका वत कर देते हैं इससे क्या करते हैं उतसे यह लिए ब्रहल हम अपने पिता को निक्षुपी छोड़देते हैं क्योंकि पिता क्या क्या किये राम को छोड़ने को करते राम को विविष्ण रामन का भाहिए होता है विविष्ण रामन क्या करता है सीता का अपतरम इसलिए नाराज होकर विविष्ण कहाय किया अपने भाई के भाईया के कुक कर्म को सोचकर वह अपने भाईया का नाथा ही छोड़ दिया था भाईया होने पर भी उनको क्या कर दिया छोड़ दिया था महां पर क्या हुआ था रापसीता का अपदरन हुआ था निस्गहिस भॉर महेतारी पाघज नहुंवे बहुते नवी बारत राम को होता है राम बादवस्त जाने का करक लजगे बारत को बादवारत के किया उन्हों नहुत्थिया पागा स्कूष तो आज़ हो अंगा की आहिए क्योंगी अपने भया राम को अपनी माने क्या बनवास काने के लिए कर दिया बढ़ी गुरु तजियो कंद बढ़ी राचा ने बढ़ी राचा के पस जाकर विष्णु ने तीन प्रक्का जमिन मान देते उन्होंने यह के लिए जब वो बली ने उनको देने के समय उनके गुरु शुक्राचारिय उनका गुरु हो दे ही शुक्राचारिय और वे आकर उनको देने से रोग दिया था विश्णों को देने से इन्होंने क्या किया बली शुक्राचार्या ने रोह दिया ता इसके कारण बली ने अपने गुरु को त्याप दिया वो गुरु को अपने छोड़ दिया तजियो बली गुरु तजियो तजियो का मतलब छोड़ देना कंत व्रज बनितनी बहें ब्रुद मंकर कर आई कंत वहां व्रज में वहां पर मत्रा में अन्ने मेले वह आउरत ही क्या करी थी स्री कृष्णे के बारे में अपने प्यार रखने के कारण अपने पती को ही छोड़ दिया था हैं उन्होंने हैं की आपने पती को चोड़े कि दिल सुखर जहां लोग जहां तक क्षाक्षात कि वह Hanukai गारोत तक उधना करते हैं उनका प्राह्तना नहीं करते हैं उनको छोड़ देने के लिए कर्णी जाओं यहां तक उन लोग आपको चुड़ देना, अंजन शुर्मा, जब चर्मा अच्छा नहीं होता तो आंके लगाने का ज़रूरत होती है, तब हम七 नहीं होता है, तो हमें क्या नहीं क्या करते हैं ? उस दिंग्स को उसे छोड़ देते हैं, अइसा ही जो म्यिद को नहीं होता है, ρώप को नहीं प्राणा करते हैं प्रात् Fr racial करते हैं उन लोग को छोड़ देरेंесे यह कामे करते हैं तुलसी सो मांदी औरिफश्जेंश बहुत पूजिये होते हैं, तुलसी के लिए राम बहुत पूजिये होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं, प्रांते प्यारों बहुत प्यारे होते हैं, जासो कोई सने है राम पर यतो मतो हमारा, जासो जितना होते हैं उनके पर्मे ही रहने का, यही उनका मन कहता है, वही मन उनक कोए सोच यहां पर तुलसी इससे हम यह पता लगता है तो लोग को छोड़ दीजिए ताही कोड़ी बैसंग वो लोग को छोड़ दीए जितना प्यारा दोस्तों होने पली वो क्यां हो जाता है वेली बन जाता है उसे छोड़नी ना चाहिए पजियो पिता बाहला कि इसी कारण ही राम को प्रणाम करने से रोपने के कारण नहीं राख्रा करनी से रोखने के कारण से ही क्या किया के ब्रहलत ने अपने पिता को ही त्यार दिया था अपने ब्रहलत ने पिता को ही त्यार दिया था और इवीशन ने अपने भाईया रामन को त्यार दिया था और बारगरत ने अपने माता कई देई तो त्यार दिया था Balhi Guru, Balhi भी, Balhi Raja भी का किया था? अपने Guru शुक्राचारिया को थ्यार दिया अर इसके अलेरे आदावाव वो फिल में रहने वाले आउरतें भी अपने पती को थ्यार दिये थे जहां तक उनका प्यारा नहीं बनते ही वे लोगों को छोड़ देना चाहिए अंजन कहा है अंजन जो आंकों में लगाना वाला सुर्मा तो अच्छा नहीं होता तो हमें क्या करते हैं उसे छोड़ना चाहिए जो सब्सदोद नहीं होता है नहीं लापका है तो ऊच्छा को हमें छोड़ इसे हमें पता लगता है कि ये बोयम से इनके पती इनो राम के बाद इतना अबावाद बक्ती का हमें पता लगता है ये पहले पत्पंती में उन्होंने गनवल्टी से इतना मिनची करते हैं कि मुझे हमेशा मेरे दिल में रामसिता वास करें आप दूसरे बक्ति में कहते हैं कि जो रामसिता का प्रातना कोई नहीं करते हैं तो रामसिता का नफरत करते हैं तो उनको कराते हैं वे लोगों कुछ छोड़ दीजिए इससे हमने पता लगता है कि तुलसितास का पर्ण बक्त क्या होता है